आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
तो इस क्वेश्चन में बोल रहे हैं कि kinetic energy SHM का SHM का kinetic energy कितने के बराबर है, one by N times of potential energy के बराबर है, ठीक है। और हमें क्या दिया हुआ है कि ना if the amplitude of the SHM जो हमारा उसका ए है, amplitude ए है, हमें फाइंड आउट करना है कि डिस्प्लेसमेंट जो होगा हमारा वो कितना होगा particle का, ठीक है। तो हम लोग को पता है कि kinetic energy होता क्या है हमारा, kinetic energy जो होता है हमारा ये क्या होता है, half half M V square, ठीक है। वी क्या है, वेलोसिटी है, एम क्या है, मास ऑफ particle है, ठीक है। तो अब वेलोसिटी का हमें पता है कि ना जो वेलोसिटी होता है वो क्या होता है, वेलोसिटी का रिलेशन होता है A under root omega square, ठीक है। ओमेगा ए मेरा amplitude हो गया, ओमेगा मेरा एंगुलर वेलोसिटी हो गया, omega square minus x square जो पोजीशन है उसका भी, ठीक है, जिस टाइम पे बात कर रहे हैं हम लोग। तो ये मेरा आ गया वेलोसिटी, ठीक है। तो हम लोग लिख सकते हैं, हम लोग kinetic energy को हम लोग क्या लिख सकते हैं, kinetic energy को हम लोग लिख सकते हैं half M, half M V की जगह पे we square करना है हमें, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा मेरा A square under root omega under root तो हट जाएगा क्योंकि स्क्वायर करेंगे तो अंडर रूट हट जाएगा, तो ब्रैकेट में omega square minus x square, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग बंद कर दिए। तो kinetic energy हमारा आ गया। potential energy क्या होता है हम वो देख लेते हैं। तो potential energy जो होता है मेरा वो क्या होता है, हाफ के एक्स स्क्वायर होता है, ठीक है। potential energy क्या होता है मेरा, half half के एक्स स्क्वायर होता है, ठीक है। तो हमें पता है कि के इक्वल्स टू क्या लिख सकते हैं हम लोग, और हमें पता है कि ना जो एंगुलर वेलोसिटी होता है मेरा, ओमेगा जो होता है मेरा वो क्या होता है, under root under root के बाई एम होता है, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं ना, दोनों साइड स्क्वायर कर देते हैं, तो इधर क्या हो जाएगा, ओमेगा स्क्वायर, ओमेगा स्क्वायर क्या हो जाएगा मेरा के बाई एम के बराबर, ठीक है। तो हम लोग के की वैल्यू यहाँ से निकाल लेंगे, के हमारा कितना आ गया, के हो गया मेरा एम ओमेगा स्क्वायर, ठीक है। तो ये जो के आया हमारा, ये हम लोग यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर देंगे, यहाँ पे हम लोग सब्सटीट्यूट कर देंगे, तो हमारा जो potential energy होगा मेरा, ठीक है, वो क्या आ जाएगा, वो हो जाएगा मेरा half into M omega square, M omega square x square, ठीक है। ये मेरा क्या आ गया, potential energy आ गया। और क्वेश्चन में क्या दिया हुआ था हमारा, kinetic energy of SHM जो है मेरा one by N times potential energy, मतलब कि ना क्वेश्चन में दिया हुआ था kinetic energy को one by N times of potential energy, ठीक है। तो हम लोग को kinetic energy पता है, potential energy पता है, तो हम लोग इक्वेट कर देते हैं इस जगह, ठीक है। तो हमारा kinetic energy पता है, kinetic energy कितना है हमारा, kinetic energy है मेरा half M omega square, bracket में क्या है, A square minus x square, ठीक है। ये किसके बराबर है, वन बाई एन के बराबर है potential energy का, ठीक है। potential energy कितना है मेरा, half M omega square x square. तो यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग हाफ एम ओमेगा स्क्वायर से half M omega square cancel out हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बचा, यहाँ पे बचा मेरा A square minus x square किसके बराबर है, वो मेरा एक्स स्क्वायर बाई एन के बराबर है, ठीक है। हमें एक्स स्क्वायर बाई एन हमें कैलकुलेट क्या करना है, हमें कैलकुलेट करना है एक्स की वैल्यू। तो एन को हम लोग इधर क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा मेरा, ये जाएगा N A square, N A square minus N एक्स स्क्वायर, इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, ये हो जाएगा मेरा एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो ये माइनस एन एक्स स्क्वायर को आप राइट हैंड साइड लेते आइए, माइनस एन स्क्वायर को आप राइट हैंड साइड लेते आइए, तो ये कितना हो जाएगा एन ए स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पे क्या हो जाएगा N plus one, N plus one, और यहाँ से एक्स स्क्वायर कॉमन आ जाएगा, ठीक है। तो एन प्लस वन को आप डिवाइड कर दीजिए तो इधर हो जाएगा मेरा N into A square divided by N plus one, ये किसके बराबर आ गया, ये हो गया मेरा एक्स स्क्वायर के, ठीक है। तब हम लोग, हम लोग का जो एक्स होगा, एक्स जो होगा हमारा वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा अंडर रूट के अंदर N divided by N plus one, ठीक है, N divide by N plus one और ए स्क्वायर है तो हम अंडर रूट करेंगे तो ए मेरा बाहर आ जाएगा, ठीक है। तो मेरा जो एक्स की वैल्यू हो गई वो क्या हो गई, A under root N by N plus one. तो यही हमें फाइंड आउट करना था कि ना जो डिस्प्लेसमेंट होगा हमारा पार्टिकल का वो कितना आ गया हमारा उस पोजीशन पे जब kinetic energy one by N times of potential energy था, तो डिस्प्लेसमेंट हो गया मेरा A, A under root N by N plus one, ठीक है। तो ये मेरा आंसर हो गया इस क्वेश्चन का।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।